आँख में गिरे हुए कचड़े को साफ करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? महीन कचरा जैसे बालू का कण, मिट्टी का कण, लोहे का कण, लकड़ी का टुकड़ा, आई लेसेस या अन्य कोई पदार्थ आँख के अंदर कभी भी जा सकते हैं। इस प्रकार कचड़े का टुकड़ा आँख के अंदर जाकर पुतली में चिपक जाता है, जिसके कारण जब हम पलक चलाते हैं तो आँख में गड़न और दर्द महसूस होता है। फॉरेन बॉडी सेंसेशन होने के कारण आँख से आंसू बहने लगते हैं, आँख लाल हो जाती है और हल्का धुंधला दिखाई देने लगता है। किसी भी प्रकार का कचड़े का टुकड़ा आँख के अंदर जाने के बाद कभी भी आँख को रगड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि आँख को रगड़ने से आँख की पुतली में खरोंच आ सकता है। अब मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय बताने जा रहा हूं, जिसको आप ध्यानपूर्वक समझने के बाद प्राथमिक उपचार के रूप में उपयोग कर सकते हैं। पहला उपाय, आँख के अंदर कचरा जाने के बाद आँख की पलकों को जल्दी जल्दी झपकाना चाहिए। ऐसा करने से आँख के अंदर का कचरा निकल सकता है। दूसरा उपाय, साफ पानी से आंखों में छींटा मारे और आंख को धुलें। छींटा मारते समय आंख खुली रहना चाहिए। ऐसा करने से कचड़े का टुकड़ा आंखों से निकल सकता है। तीसरा उपाय, एक टब में साफ पानी भरें। इस टब के पानी में चेहरे को डुबो दें। इसके बाद साफ पानी के अंदर आंख खोलकर चारों तरफ आंखों को घुमाएं। पानी के अंदर आंख खोलकर आंखों को घड़ी की दिशा में और घड़ी की उल्टी दिशा में घुमाएं। आप देखेंगे कि आंख में चिपका हुआ कचड़े का टुकड़ा तुरंत निकल जाएगा। इसके बाद भी यदि आंखों के कच आंखों से कचड़े का टुकड़ा नहीं निकल रहा है तो आंख खोलकर कचड़े के टुकड़े को देखने का प्रयास करें। यदि आंख के अंदर आपको कचड़े का टुकड़ा स्पष्ट दिख रहा है तो साफ कॉटन की बत्ती बनाकर उसके माध्यम से आप उसको निकाल सकते हैं। आंखों से कचरा निकालने के लिए कभी भी हाथ की गंदी उंगली का उपयोग नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आंख में इन्फेक्शन हो सकता है और नुकसान हो सकता है। कई बार इस प्रकार के उपायों से भी लोहे के टुकड़े जैसे कण आंखों में चिप चिपक जाने के बाद नहीं निकलते हैं, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा प्रयास अपने घर के लेवल में नहीं करना चाहिए। यदि आपको लगता है कि आप आँख का कचरा निकालने में असमर्थ हैं तो बहुत ज़्यादा प्रयास करने से अच्छा है कि आप किसी अच्छे नेत्र विशेषज्ञ से संपर्क स्थापित करें। नेत्र विशेषज्ञ आपकी आँख जांच करते हुए आसानी से औजार और मशीन के माध्यम से आँख का कचरा निकाल देगा और कुछ ड्रॉप्स भी आपको देगा। यदि आप आँख का कचरा निकालने में सफल हो जाते हैं तो कचरा निकालने के बाद आंखों में आई ड्रॉप्स, एंटीबायोटिक जरूर डाल देना चाहिए। आंख में पड़ा हुआ कचरा बहुत ही कष्टदायी होता है। कचरे कचरे को यदि आप फौरन नहीं निकाल पाते हैं तो तुरंत नेत्र विशेषज्ञ से संपर्क स्थापित करना चाहिए। यदि जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत साथ धन्यवाद।